नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। राजनीति में जो भी रिश्ते होते हैं वे महज तभी तक होते हैं जब तक आप पावर में हो या फिर सत्ता में हो। यदि आप उनसे अलग होते हैं तो फिर ये रिश्ते भी बदल जाते हैं और रिश्ते के मायने भी बदल जाते हैं। जी हाँ, ऐसा ही कुछ वाकया जो है वो बिहार में हुआ है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं कि राजनीति के लिए बस रिश्ते बनते हैं बिहार में, ये चलिए हम आज के इस खबर में आपको बताते हैं। दरअसल बिहार में lalu prasad yadav की पार्टी राजद ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने जितने भी तेज सीटें आई हैं उनमें से 22 सीटों पर उम्मीदवार उतार दिए हैं। राजद अध्यक्ष यानी कि राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav ने अपनी बेटियों को यानी कि मीसा भारती और रोहिणी आचार्य को टिकट दिया है, लेकिन दिवंगत नेता sharad yadav के बेटे shantanu yadav को टिकट नहीं दिया गया। आरजेडी की ओर से मधेपुरा लोकसभा सीट से प्रोफेसर कुमार चंद्रदीप को मैदान में उतार दिया गया, जबकि इस सीट से shantanu yadav चुनाव लड़ना चाहते थे। इसको लेकर उन्होंने चाहत भी जाहिर की थी और लगातार वो मधेपुरा पर एक्टिव रहते थे, लोगों के बीच जाते थे, बातें सुनते थे। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार shantanu yadav जो है वो लोगों के बीच जाते हैं मधेपुरा में और लोगों की बातें सुनते हैं। वो मधेपुरा से साफ तौर पर चुनाव लड़ना चाहते थे क्योंकि ये उनके पिताजी की धरोहर थी। टिकट नहीं मिलने पर shantanu yadav का दर्द छलक पड़ा है। shantanu yadav ने बीते दिन मंगलवार की रात social media platform x पर एक पोस्ट किया, अपने पिता के साथ एक तस्वीर लगाई और उसमें लिखा कि पिता का साया सिर से हट जाना जीवन का सबसे कष्टदायी क्षण होता है। shantanu yadav ने जिस तरह से अपनी प्रतिक्रिया दी है उससे सियासी अटकलें भी तेज हो गई हैं। साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि shantanu yadav जो है वो अपने पिता को कितना ज्यादा याद कर रहे हैं। बता दें कि जब तक sharad yadav जो है वो lalu prasad yadav के साथ थे तब तक बहुत अच्छा था, तब तक लगातार shantanu yadav उनके बेटे यानी कि lalu prasad yadav के दोनों बेटों के साथ भी नजर आए। अभी हाल की तस्वीर सामने आई जब tejashwi yadav जन विश्वास यात्रा पर निकले थे। इस मौके पर भी shantanu yadav, तेज प्रताप यादव और tejashwi yadav एक साथ नजर आए। ऐसा माना जा रहा था कि मधेपुरा से जो उनके पिताजी का निधन हुआ, sharad yadav जी का निधन हुआ, तो उसके बाद shantanu yadav को टिकट दिया जाएगा। लेकिन जब टिकटों का ऐलान हुआ तो वहां पर lalu prasad yadav ने अपना दूसरा प्रत्याशी उतार दिया। ऐसे में shantanu yadav को अपने पिता की याद आई। उन्होंने साफ तौर पर लिखा कि पिता का साया सिर से हट जाना जीवन का सबसे कष्टदायी क्षण होता है। बता दें कि अब sharad yadav के जाने के बाद जो उनके समर्थक हैं वो ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं lalu prasad yadav ने गलत किया है। वहीं दूसरी तरफ सियासी जानकारों की अगर माने तो ऐसा माना जा रहा है, ऐसा कहा भी जा रहा है कि shantanu yadav शायद अब पप्पू यादव चुन सकते हैं क्योंकि उनके पास अब कोई विकल्प नहीं। एक सीट का उम्मीद था जो अब जा चुका है। मधेपुरा सीट को sharad yadav की कर्मभूमि के रूप में जाना जाता है। मध्य प्रदेश के मूल निवासी होने के बाद भी sharad yadav ने यहां lalu yadav को शिकस्त दी थी। इसके बाद वो मधेपुरा के ही होकर रह गए। sharad yadav ने भले ही lalu yadav को हराया हो, लेकिन बाद में दोनों के रिश्ते काफी अच्छे हो गए थे। कई जगहों पर दोनों को एक दूसरे के साथ देखा जाता था। शांतनु अब अपने पिता की राजनीति विरासत को संभालना चाहते हैं, लेकिन lalu prasad yadav ने उन्हें मौका नहीं दिया। ऐसे में अपना दुख जाहिर करते हुए shantanu yadav ने बीते मंगलवार को सोशल मीडिया पर पोस्ट कर अपना दुख जाहिर किया। उन्होंने अपने पिता के साथ तस्वीर लगाई और इस तस्वीर को हम आपको एक बार फिर से दिखा रहे हैं, जिसमें साफ तौर पर shantanu yadav कहते नजर आए हैं कि पिता का साया सर से उड़ जाना जीवन का सबसे बड़ा दुखदाई होता है। तो साफ तौर पर अगर बात करें तो अब जो राजनीतिक जानकार हैं, राजनीतिक गलियारे में ये खबरें हो रही हैं कि shantanu yadav भी शायद निर्दलीय लड़ सकते, क्योंकि अब उनके पास कोई भी विकल्प नहीं है। आरजेडी का समर्थन उनको नहीं मिला, lalu prasad yadav ने उन्हें मधेपुरा से मौका नहीं दिया, तो शायद अब वो भी पप्पू यादव की राह पर चल सकते हैं। darsh news में फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहे darsh news के साथ। धन्यवाद।